अब बेटा हम लोग कैसे एक algebraic expression को add करते हैं या subtract करते हैं उसे समझ लेके हैं येस आपने सही सुना subtract भी सुना because अगर आप बोड पे देखोगे तो बोड पे मैंने लिखा है addition, adding और add करेंट तो जब बेटा हम subtraction में जाएंगे न तब ये बन जाएगा subtraction, subtracting and subtract कहने का मतलब जो addition के rules हैं वही same rules subtraction के लिए भी लाभू होते हैं that is number one या तो आप उसे horizontal method में add करोगे यानि एक line पे sleeping जैसे कि हम लोगों को 4th में addition सिखाया जाता था कि आपको एक line पे portion लिखा रहता था, unit से unit place को add करो, 10s से 10s place को add करो yes, उसे कहते है sleeping method या फिर हम लोग जब rough column में जाकर एके नीचे एक, एके नीचे एक नीचे एक लिखते हैं उसे कहते है vertical method जिसे normal हम standing method कहते हैं अब समझने वाली बात क्या है बेटा, कि जब कभी भी एक algebraic expression को आप add करो या आप subtract करो, उससे पहले आपको एक बार बहुत अच्छे से याद रहनी है कि like terms होना ज़रोई है, I repeat मैंने लिखा है group the like terms together मतलब जो like terms है पहले आप उसे एक साथ ले आओ और उसके बार आपको add करना है तो add करो, subscribe करना है तो subscribe करो लेकिन like terms ही होंगे इसका सीधा साथा example है बेटा, आपका report का Yes, आपका report का nursery junior senior में maximum बच्चों को A plus grade आता था, A grade आता बात-बात में good, very good, star आता, smiley बनाके deputy teacher और आपके mommy, papa बहुत खुश होते थे कि मेरे बेटे को या मेरी बेटी को तरह हमेशा A1 grade आता है, A plus ही आता है जैसे जैसे पढ़ाई बढ़ती गई, standard आगे बढ़ती गई, उमर बढ़ती गई, वो grade कहीं हम पीछे छोट रहे और जब कोई compare करता है ना, जैसे कि मैं open house में बैठता हूं, और जब मुझे बोलते हैं पारेंट के सर, नर्सरी जूनियर में ना, ये 98% लाता था या लाती थी, तो मुझे ना हसी आती है नर्सरी जूनियर का portion और 6 या 7 standard का portion कोई कैसे compare कर सकता है कैसे कर सकता है, क्या आपकी उमर हो है, आप नर्सरी में हाज ली 3-3 साल के थे हैं अब आप 7 में आप गये हो, आप 12 या 13 साल के हो, जब उमर एक जैसी नहीं है, तो portion और percentage कोई कैसे compare कर सकता है In short, अगर आपको add करना है, तो like terms, subtract करना है, तो like terms अगर आपको अपना ही report card comparison करना है, तो 7 का पहले term के grade को दूसरे term के grade से compare करो तो 6 का भी report card कोई का आपका नहीं है या पर, because 6 में आपको 40 marks की exam होती की return 7 में 50 marks की exam होती है, return इसलिए पारवपन बन करो, अपना competition अपने आप से है, और अपनी previous performance के साथ compare करना, अमारे लिए top priority होना चाहिए तो अब जब हम यह chapter solve करेंगे, एक-एक sum that is, एक ही question होगा, पहले हम उसे horizontal में add करेंगे, और उसी question को बात में हम vertical में और आपको तब समझ में आएगा कि horizontal हो या vertical उससे कोई परख नहीं पड़ता है, दोनों का final answer API का match होने वाला है, दूसरा भले चाहिए आप addition करने हो, तो addition, adding, add और यही जब हम subtraction में जाएंगे, तो subtraction, subtracting, subtract यह हो जाएदा, बाकी कुछ change नहीं होने वाला है, बस इतना दिमाग में इव्दम fit कर लेना है, कि like terms साथ में रगींगे, और उसके बाद ही हम उसे add हैं, तो add करेंगे, subtract हैं, तो subtract करेंगे, और हाँ, एक बात में आपको बता जिन लोगों को integers, rule for addition अभी अगर याद नहीं है तो वो लोग जबुक से याद कर देंगे, आपको याद होना चाहिए, हमने तीन rules पड़ेके, when both the numbers are positive, put plus sign and then add the numbers, rule number 2, when both the numbers are negative, put minus sign and then add the number, and rule number 3, when one number is negative, another number is positive, put the sign of greater number and then always subtract the numbers, ये तीन rules आपको अपनी जबान पर होने चाहिए, बिकास जब हम solve करेंगे न बिटा, तब हम इन ही rules को बार बार repeat कर रहे होंगे, इसलिए अच्छे से इन rules को आप एक बार revise करो, points to remember, एक new page देंकर आप इसे copy कर लो, और फिर इसके आगे बारे वीडियो से, हम हर एक sum को पहले horizontal में add करेंगे, और बात में warranty करेंगे, तुरिया, आपने.